अभी कुछ दिन से बहुत सारे जो स्मार्टफोन हैं वो ब्लास्ट होते जा रहे हैं। यहाँ पे गाइस बात करें मेनली जो बीबी के इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ से आते हैं, चाहे मैं बात कर लूँ ओप्पो, वीवो, वन प्लस या फिर रियलमी की, तो सारे जो है बीबी की इलेक्ट्रॉनिक्स के अंडर में ही आते हैं, सारी चाइनीज़ कंपनी आपको पता है। तो यहाँ पे गाइस ओप्पो के मोबाइल भी ब्लास्ट हुआ है अभी कुछ दिन पहले, और OnePlus Nord 2 का तो भरमार लग गया है, मुझे लगता है आठ दस ठो ब्लास्ट हो गए हैं। और यहाँ पे गाइस अभी रिसेंटली कल की बात है जहाँ पे Realme 8 जो है वो ब्लास्ट हुआ है। Realme 8 का ऐसा था गाइस कि जो यूज़र था वो गेम खेल रहा था उस टाइम, और अचानक सडनली जो है उनका फ़ोन ब्लास्ट हो गया यहाँ पे। और यहाँ पे गाइस ब्लास्ट कैसे होता है और इससे बचने के क्या-क्या उपाय हैं, क्या-क्या रीज़न हो सकते हैं ब्लास्ट होने के, और कंपनी कैसे पल्ला झाड़ देती है, सारा कुछ यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, वीडियो पूरा देखना गाइस, कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर से मिलेगा। यहाँ पे गाइस बात करें OnePlus Nord 2 की, तो OnePlus Nord 2 गाइस बहुत बार ब्लास्ट हो चुका है। शुरुआत से ही गाइस ये जो फ़ोन है ब्लास्ट होना स्टार्ट हो गया था, जैसा कि आपको पता है। और रिसेंटली एक वकील का जो है फ़ोन ब्लास्ट हुआ था, तो उन्होंने जो है फ़ोन कंपनी को नहीं दिया था, क्योंकि उनको पता था कि अगर वो कंपनी को फ़ोन देंगे तो वो कुछ ना कुछ बहाना मार देंगे कि आपने चार्ज में लगा के रखा था या फिर आपने ही कुछ छेड़छाड़ किया है, जो यूज़र है उसके ऊपर ही ब्लेम पूरा डाल देंगे। तो वो वकील था, दिमाग वाला था, तो उसने क्या किया, फ़ोन को कंपनी को नहीं दिया और बहुत सारे जो है लीगल एक्शन लिए उसके ऊपर। वकील का कहना था कि मैं पूरा प्रोडक्शन जो है OnePlus Nord 2 का बंद करवा दूंगा। लेकिन गाइस यहाँ पे अभी कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, अभी कुछ भी नहीं पता चल रहा है। और उसके बाद दो तीन और OnePlus Nord 2 blast हो गए हैं, और रिसेंटली वाला ब्लास्ट मुझे लगता है बहुत ही ज़्यादा खतरनाक था, क्योंकि ओप्पो का फ़ोन आपको पता है एक ऑटो ड्राइवर का ब्लास्ट हुआ था, उसका पूरा पैर फ्रैक्चर हो गया था, बहुत ज़्यादा चोट लगी थी, उसका सबसे ज़्यादा उसको हार्म पहुंचा था। और उसके बाद गाइस यहाँ पे वन नॉर्ड 2 जो रिसेंटली ब्लास्ट हुआ है उसको आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे इमेज में मैं बहुत अच्छे से नहीं दिखा सकता, इसलिए मैंने कम्युनिटी पोस्ट भी जो है डिलीट कर दिया था, क्योंकि यहाँ पे यूट्यूब में जो है कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ हो जाता है कि इन सारे चीज़ को हम लोग नहीं दिखा सकते क्लियरली। तो आप होप इस बात को समझोगे। अगर आपको ये फ़ोटो चाहिए तो आप मुझे Instagram में मैसेज कर सकते हो, मैं आपको जो है Instagram में जो है भेज दूंगा। और साथ में Instagram में मुझे फॉलो कर लो, वहाँ पे मैंने स्टोरी भी डाला था, तो वहाँ से आप सारा कुछ देख सकते हो। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल है फ़ोन का, और पैर में बहुत ज़्यादा चोट आई हुई है। यहाँ पे आप गाइस बहुत अच्छे से देख सकते हो। तो गाइस यहाँ पे बहुत ही ख़तरनाक जो है, बहुत ही बेकार हुआ जिसके साथ भी हुआ गाइस यहाँ पे। और OnePlus Nord 2 जो अभी ब्लास्ट हुआ था, जिनके पैर में चोट लगी है, तो वन प्लस कंपनी ने इसका क्या है पूरा खर्चा उठाने को बोल दिया है कि जो भी इलाज में पैसा लगेगा वो हम देंगे, और साथ में फ़ोन का रिफ़ंड भी दिलाएंगे, और अगर वो नया फ़ोन चाहता है नॉर्ड 2 तो भी दिलाएंगे। ऐसा वन प्लस के तरफ से आ गया है। बाकी रियलमी जो 8 है वो अभी अभी ब्लास्ट हुआ है, तो रियलमी कंपनी के तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं है। बाकी वो जो नॉर्मली जो कॉपी पेस्ट वाला जो ट्वीट है वो ज़रूर से करते हैं।
और गाइस अगर आपके साथ ऐसा होता है कभी भी तो आपको क्या करना है, आपको जो है उस कंपनी को टैग करके और भी बड़े बड़े youtubers को टैग करके आपको क्या है Twitter में ट्वीट कर देना है और अदर सोशल मीडिया में भी टैग करके उनको जो है डीएम कर देना है। होगा कि लोगों को पता चलेगा और साथ में कंपनी भी फिर हरकत में आएगी और जो भी होगा, जो भी एक्शन लेना वो कंपनी लेगी और साथ में आपको रिफंड वगैरह प्रोवाइड कराएगी। यहाँ पे गाइस ऐसा भी होता है कि कंपनी जो है आपके फ़ोन को मंगवाती है और मंगवाने के बाद कह देती है कि आपने जो है फ़ोन को चार्ज में लगा कर रखा था, आपने जो है अपने फ़ोन को कहीं बाहर खुलवाया हुआ है या फिर आपने जो है अपने फ़ोन को किसी दूसरे चार्जर से चार्ज किया है, तो ये वो आपके ऊपर पूरी तरह से ब्लेम डाल देगी और अपने ऊपर से पूरी तरह से पल्ला झाड़ देती है। तो गाइस इन सब मामलों में आपको बच के रहना है। नॉर्ड टू जो ब्लास्ट हुआ था, जिस भाई के पैर में चोट भी लगी है, उसमें बोला जा रहा था कंपनी के थ्रू या लोगों का कहना भी था कि जो है प्रेशर ज़्यादा हो गया था इस वजह से। तो गाइस अपने पैंट में तो सभी लोग फ़ोन रखते हैं आज के डेट में, तो मेरा फ़ोन तो आज तक ब्लास्ट नहीं हुआ गाइस। मैंने भी अपने फ़ोन को रखा हुआ था अपने पैंट में, आज तक मेरा फ़ोन ब्लास्ट नहीं हुआ। तो फ़ोन में ही कुछ प्रॉब्लम था तभी वो ब्लास्ट हुआ था। इसका क्या है गाइस, वो अगर ब्लास्ट हो जाता है फ़ोन तो वो आपको रिफ़ंड कर देगी, इलाज का पैसा दे देगी। लेकिन गाइस जिसको चोट लगती है, जिसका फ़ोन ब्लास्ट होता है उसको चोट लगती है गाइस, उसको कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, इसके बारे में कंपनी को थोड़ी कुछ लेना देना होता है। और वहीं पर गाइस आपका जो, अगर आप अपने पैंट में फ़ोन को रखते हो और वहाँ पे कहीं इधर उधर चोट लग गया, गलत जगह में चोट लग गया, तब फिर क्या होगा, कहीं कुछ बहुत बड़ा हादसा भी हो सकता है गाइस। यहाँ पे यहाँ पे हादसा तो हो रहे हैं लेकिन इससे भी ज़्यादा हो सकता है गाइस, यहाँ पे जान भी जा सकती है इसकी वजह से। मान लीजिए अगर कोई फ़ोन में बात कर रहा है, उसके कान में फ़ोन है और उस टाइम में फ़ोन ब्लास्ट हो जाता है, तब क्या करेंगे? तब तो बचने का कोई चांस ही नहीं होगा और ऊपर से बच भी गया तो पूरा चेहरा ख़राब हो सकता है और एक पार्ट पूरा ख़त्म हो सकता है। बहुत कुछ हो सकता है गाइस यहाँ पे। लेकिन कंपनी का बस यही है कि हमको क्या है, पैसे कमाने से मतलब है, प्रोडक्शन बंद नहीं होना चाहिए, क्योंकि फ़ोन बहुत अच्छा है, कम प्राइस में अच्छा फ़ोन निकाला है, बिकना चाहिए, धड़ाधड़ बिकना चाहिए, प्रॉफिट होना चाहिए, यही होता है कंपनी का बस। यहाँ पे गाइस कोई नहीं सोचता कि प्रोडक्शन बंद कर दो, इसमें प्रॉब्लम हो रही है तो इस फ़ोन को बंद कर देते हैं, इसको नहीं बेचते, या फिर और सावधानी से चेक करते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन अभी तक गाइस कंपनी के साइड से ऐसा कोई भी कोई भी लेटर या फिर कोई भी ट्वीट वगैरह नहीं आया है कि क्यों ब्लास्ट हो रहा है, क्या रीज़न है, कैसा है। अब अभी तक कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं है। रीज़न के बारे में यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि गाइस अगर आपका फ़ोन वन प्लस का है और आपके साथ क्या है, अभी जो है वन बहुत ज़्यादा वॉट का चार्जर प्रोवाइड करता है, लाइक सिक्सटी सेवन वॉट का हाइपर चार्जर, डॉट चार्जर, ऐसा उनका बोलना है, बहुत जल्दी चार्ज हो जाएगा। तो हो सकता है गाइस कि अभी नया नया चार्जर आया है, सबसे ज़्यादा वॉट का है, सिक्सटी सेवन वॉट का है, उसकी वजह से भी हो सकता है। या फिर ये भी हो सकता है गाइस कि आप जो है अपने फ़ोन को कहीं पे गिरा दो, गिराने के बाद कुछ कनेक्शन वगैरह लूज़ हो जाए तो उसकी वजह से शॉर्ट सर्किट हो जाए। और ऐसा भी हो सकता है गाइस कि आपका जो फ़ोन है कहीं पानी में चले गया तो शॉर्ट सर्किट हो गया, या फिर आपने अपने फ़ोन के साथ कुछ किया होगा, इस वजह से भी हो सकता है।
या फिर मैन्युफैक्चर डिफेक्ट भी हो सकता है गाइस, क्योंकि इतने सारे फ़ोन्स बनते हैं, एक ना एक फ़ोन में कुछ ना कुछ खराबी आ जाती है। और ब्लास्ट क्यों होता है गाइस? यहाँ पे ब्लास्ट होता है तो सिर्फ बैटरी की वजह से, तो फ़ोन चलता भी नहीं और बैटरी है इस वजह से ब्लास्ट होता है। अगर वहाँ पे गाइस आपके फ़ोन में छोटा सा कैपेसिटर भी जल जाएगा ना तो आपको पता भी नहीं चलेगा, जल जाएगा कैपेसिटर, आपका जो फ़ोन है वो डेड हो जाएगा, तो उससे आपको पता भी नहीं चलेगा, धुआं भी आपको समझ में नहीं आएगा। लेकिन बैटरी में जब धुआं निकलता है गाइस सबको समझ में आ जाता है और एट द एंड जो क्या है बैटरी जो है ब्लास्ट हो जाता है। और कभी-कभी क्या होता है आपका जो बैटरी है वो फूलता है, पर कई लोग क्या करते हैं फूल रहा है लेकिन काम चल रहा है करके चलाना उसको शुरू कर देते हैं लोग। लेकिन गाइस आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आपका बैटरी फूल रहा है, अब अगर आपको लग रहा है कि आपका बैटरी जो है फूल, फूल रहा है या फिर स्टार्टिंग है उसका, तो आपको तुरंत से बैटरी को रिमूव करवाना चाहिए, नया बैटरी अच्छा वाला लगवाना चाहिए, क्योंकि गाइस कभी भी जो है आपका फ़ोन फट सकता है। और वहीं पे गाइस यहाँ पे जो है आपको कोई भी थर्ड पार्टी मतलब कोई भी एरा गैरा जो है पावर बैंक वगैरह से अपने फ़ोन को चार्ज नहीं करना है, बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। आपको ब्रांडेड पावर बैंक ही यूज़ करना चाहिए। कहीं रेलवे स्टेशन में मिल जाते हैं सस्ते में, कहीं कहीं और मिल जाते हैं। ये सारे जो प्रोडक्ट हैं आपको अवॉइड करने चाहिए, क्योंकि इनका कोई गारंटी नहीं होता और कैसा पावर आउटपुट पावर ये दे रहे हैं इनके लिखने पे भी बिलीव नहीं होता। और अगर कंपनी वाला प्रोडक्ट रहेगा तो आप कम से कम क्लेम तो कर पाओगे, आप कम से कम ट्वीट करके बता तो पाओगे कि इस वजह से ऐसा हुआ है, मैंने इस पावर बैंक से चार्ज किया था फ़ोन। तो गाइस आपको हमेशा अच्छे प्रोडक्ट, कंपनी वाला ही प्रोडक्ट जो है ख़रीदना चाहिए। और वहीं पे मोबाइल में भी ऐसा ही है, आपको कोई भी मोबाइल नहीं खरीदना चाहिए, अच्छा मोबाइल ही खरीदना चाहिए। लेकिन अच्छे मोबाइल भी बहुत ज़्यादा फट जाते हैं यहाँ पे, जैसे कि OnePlus Nord 2 है और साथ में ओप्पो के कुछ फ़ोन्स हैं और साथ में जो है oppo a53 फटा था शायद, और अभी realme 8 फट गया। यहाँ पे गाइस ये सारा चीज़ आपको क्या है सावधानी बरतनी चाहिए। और साथ में आप कभी भी अपने फ़ोन को ओवर हीट होने से बचाया करिए। आप गेमिंग करते हैं, ओवर हीट हो रहा है तो आप टेम्परेचर मेंटेन करके अच्छा आपके रूम का टेम्परेचर आप अच्छा रखिए, जिससे आपका फ़ोन कम गर्म हो। अगर आप ज़्यादा देर गेमिंग वगैरह करते हैं और आपको लग रहा है ओवर हीट हो रहा है तो आप अपने फ़ोन को कुछ देर आराम करने दीजिए। यहाँ पे गाइस ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और चार्ज में लगा के फ़ोन में गेमिंग करने से पूरी तरह से बचिए गाइस, क्योंकि चार्ज में लगाकर गेमिंग करने से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। आपका फ़ोन गेमिंग की वजह से हीट होगा, फिर चार्ज की वजह से एक्स्ट्रा हीट हो जाएगा, ब्लास्ट होने की जो चांसेस है वो बढ़ सकती है गाइस। यहाँ पे मैन्युफैक्चर डिफेक्ट है, कुछ प्रॉब्लम है फ़ोन में, तो वो तो गाइस आपको क्या है कंपनी की तरफ से रिफंड वगैरह ज़रूर से मिलेगा, आपको ट्वीट वगैरह करना पड़ेगा। बाकी गाइस यहाँ पे ब्लास्ट पे ब्लास्ट हो रहे हैं, मुझे बहुत ज़्यादा अजीब सा लग रहा है। आपका क्या कहना है गाइस इस ब्लास्ट के बारे में, क्यों बार बार फ़ोन ब्लास्ट हो रहे हैं, इसके बारे में आप क्या सोचते हो?
और वहीं पे गाइस अगर आप OnePlus Nord 2 use कर रहे हो तो आपको अभी कैसा फील हो रहा है मुझे ज़रूर से कमेंट में बताना, क्योंकि OnePlus Nord 2 जो भी यूज़ कर रहा है उसको एक तरह का डर तो बना हुआ है कि कहीं उनका फ़ोन कभी ब्लास्ट ना हो जाए। और बहुत सारे OnePlus Nord 2 यूज़र्स जो हैं सोशल मीडिया में एक्टिव रहते हैं उनको ज़रूर से पता चल गया होगा और वो अपने फ़ोन को दूर दूर रखते होंगे, बहुत ज़्यादा पास लाने से अभी डरते होंगे, पॉकेट में भी शायद ही रखते होंगे फ़ोन को, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि एक तरह से डर तो बनता ही गया। इस OnePlus Nord 2 को देखें तो बहुत ज़्यादा ब्लास्ट हो चुकी है, करीबन 10 फ़ोन अभी तक ब्लास्ट हो चुकी होगी। कुछ जो है सोशल मीडिया में आए हैं, कुछ जो है नहीं आए होंगे, सोशल मीडिया में ट्वीट नहीं किया होगा, डायरेक्ट कंपनी के पास गया होगा जो बंदा है, ऐसा भी हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे सोचने वाली बात है, थोड़ा सतर्क रहिए। बाकी आपका क्या कहना है कमेंट में मुझे ज़रूर से बताइए। तो होप गाइस आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना and thanks for watching guys.